नमस्कार किसान सात्यों स्वागते आप सभी का मंडी बाजार बाओ अपडेट यूटूब चैनल पर आज हम बात करेंगे स्वेविन तेजी मंदी के बारे में नवंबर दिसंबर में हमें स्वेविन का रेट क्या देखने को मिल सकता है और आगे आने वाले समय में स्वयवीन के बाव में कितनी तेजी मंदी रहने की संभाव ना है सब के बारे में चर्चा करेंगे आप वीडियो को आकरी तक जरूर देखना अगर आपको जानकारी पसंद आए तो आप चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लेजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर देजिएगा तो किसान बाईयो स्वयविन एक मत पून करसी उत्पाद है जिसका उप्योग मुक्य रूप से तेल और पसु आहर के उत्पादन में किया जाता है जैसा कि आप सभी को पता है बारत में स्वयविन का उत्पादन कास तोर पर माराश्ट मद्य प्रदेश और राजस्तान जैसे राज्यों में किया जाता है यह पसल भारते करसी अर्थ व्यविस्ता में मत पून गुमी का निबाती है क्योंकि इससे ना सिर्फ किसानों को आमदनी होती है बल्कि देश के तेल उद्द्यों को भी कच्चा माल इससे प्राप्त होता है वेश्विक इस्तर पर भी स्वयविन की बड़ी डिमांड बनी हुई है जिसके कारण इसकी किमतों में उतार चड़ाव अकसर अमें देखने को मिलता है स्वयविन की किमते गेरे लिव उत्पादन वेश्विक आपूर्ती मोसम की इस्तितियों और बाजार की मांग के आदार पर ही प्रबावित होती है वहीं आपको बता दे समय में स्वयविन के बाजार में कुछ मर्त पुन बदलाव भी देखने को मिले हैं बाजार में आवक बढ़ रही है लेकिन वेश्विक आपूर्ती को लेकर अनिस्चित्ता बनी हुई है साथ ही बारत में त्योहारी सिजन के चलते मांग भी बढ़ रही है जिस से बाजार में इस्तिरता देखी जा रही है इस डिपोर्ट में हम विस्तार से चर्चा करेंगे कि स्वयबिन की मोजुदा किमतों पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है और क्या कारण है बविस्थे में क्या संभावना है हमें देखने को मिल सकती है तो किसान बाईयों स्वयविन की किमतों में हाल ही में दबाव देका जा रहा है इसका प्रमू कारण गेरेलू बाजार में आवक का बढ़ना है वर्तमान में स्वयविन की आवक में 70-75 लाख बोरी तक पहुँची हुई मंडियों में देखने को मिली है इसके बाउजू स्वयविन की किमतों में तेजी हमें देखने को नहीं मिली हाला कि प्लांटों में क्रेसिंग के लिए प्रियाप्त इस्टोक नहीं है जिससे कुछ इलाकों में किमतों में हलकी तेजी हमें देखने को मिली है माराष्ट में किर्थी प्लांट में स्वयवीन की केमत 4660 रुपे प्रतिक्वेंटल तक हमें देखने को मिली है किसान सात्यों स्वयवीन की वेश्विक आपूर्ति को लेकर कुछ संदे बना हुआ है विशेच रूप से मद्दे पूर में चल रहे तनाव की वज़े से वेश्विक बाजारों पर इसका प्रभाव हमें देखने को मिला है आला कि गेरेलू पसल की अच्छी आवफ के कारण बारतिय बाजार में इसका प्रभाव उतना हमें देखने को नहीं मिला है इस समय सोयविन की कीमतों में कोई बड़ी तेजी नहीं देखी जा रही है सोया तेल की कीमतों में भी हलचला में थोड़ी बहुती देखने को मिली है नीमच प्लांट में सोया तेल की कीमत 1215 रुपे परती 10 किलो पिछले एक अपता में बाजार में पांस से दस रुपे की हमें मामूली सी तेजी यहां पर देखने को मिली है किसान बाईयों मोजुदा समय में नवरात्री जैसा कि आज दसेरा है और इसके बाद में दसेरा का जो मेला है वो सुरू हो जाएगा उसके बाद में दिपावली का त्योवार जो हिंदू दर्म का सबसे बड़ा त्योवार है वो आपको देखने को मिलेगा तो वहां तक हमें स्वेविन का मार्केट और क्या देखने को मिल सकता है तो त्योवारी सीजन आने से बाजार में सुए तेल की मांग बनी हुई है इस कारण सुएविन की कीमतों में बड़ी गिरावट का अनमान अभीग नहीं है और नहीं अभी तेजी की कुछ संभावना हैं हमें नजर नहीं आ रही है हाला कि गेरेलू आवक का बढ़ना कीमतों पर दबाव बनाए हुए हैं इसके बावजूद त्योवारी मांग के चलते बाजार में इस्तिर्ता बनी रहेगी त्योवारों के दोरान डिमांड में इज़ापा देखा जा रहा है जिससे बाजार में अच्छी तेजी की उमीद है किसान सात्यों सुयवीन के आज के ताजा बाव की बात करें या वर्तमान में जो बाव हमें देखने को मिल रहे हैं मंडियों में उनकी बात करें तो 4650 रुपे से 4700 रुपे प्रतिक्योंटल के बीच में ही ज़्यादातर देखने को मिल रहे हैं लातूर के अरन प्लांट की किमत की बात करें तो 4430 रुपे से और 4700 रुपे प्रतिक्योंटल तक देखने को मिल रहे हैं धनराज प्लांट की बात करें तो 4700 रुपे सोलवेड प्लांट पीच्च्यासी असी रुपे वहें बात करें विज प्लांट 4550 रुपे और शिद्द्रामेश्वर प्लांट में चीजानली 100 रुपे प्रतिके उन्टल के आसपास हमें सोयविन के दाम देखने को मिल रहे हैं दोस्तों सोयव तेल के बाऊ की भी फिलाहाल फिर से थोड़ी बहुत हमें तेजी देखने को मिली है सापताइक रिपोर्ट के अनुसार सोय तेल के बाऊ में 5-10 रुपे प्रतिक क रुपे प्रती 10 किलो वहीं बात करें तो एंग्रो प्लांट में 1265 रुपे प्रती 10 किलो की इसाब से हमें स्वया तेल का दाम देखने को मिल रहा है वहीं बात करें मद्दे प्रदेश की बात की जाए तो मद्दे प्रदेश के प्रमुक प्लांट्स की केमतों की इस्तिरता बनी हुई है प्रकास और प्रेश्टीज प्लांट में स्वेविन की केमत 4650 रुपे प्रतिकोंटल है जबकि महेश प्लांट में 4625 रुपे प्रतिकोंटल की दर देकी जा रही है इसके अलावा सोया ओयल की केमतों में भी उतार चड़ाओ देका जा रहा है प्रकास प्लांट की बात करें तो 1250 रुपे प्रति 10 किलो के हिसाब से में सोया तेल की केमत देकी जा रही है तो वहीं आपको बता दे किसान सातियों सोयवीन की कुल आवक की बात की जाए तो देश की अलग-अलग मंडियों में आज या पिछले कुछ दिनों में कुल आवक चार दसमलो पच्चिस लाख बोरी के आसपास रही है जिसमें मद्यप्रदेश में 1.5 लाख बोरी माराष्ट में 1.25 लाख बोरी राजस्तान में 75 हन बोरी की आवक की दर्ज की गई है बाजार में आपुरती के कारण अल्प कालिक दबाव देखा जा रहा है लेकिन दिर्ग काल में तेजी की उम्मीद की जा रही है किसान सातियों सोयविन के दामों में वर्तमान में बाजार में गिरावर देखी जा रही है जिससे ये समेक करिदारों के लिए उपिक्त हो सकता है और निवेशक और व्यापारी मौझूदा किमतों में करिदारी करके लाब प्राप्त कर सकते हैं फिलहाल में स्वयविन की बढ़ती आवक के कारण स्वयविन के दामों पर दबाव बताया जा रहा है लेकिन त्योवारी सिजन को देखते हुए और स्वय तेल में हो रही बढ़ोत्री को ध्यान में रखते हुए यह अन्मान लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में स्वयवि उसका भी सरकार पर भारी दबाव बना हुआ है जिसकी वज़े से सरकार स्वेविन की खरीद पर कुछ महत्वपून पेसला ले सकती है इसलिए दिर्ग कालिक दृष्टी में बाजार में तेजी का अनमाने किसान बाईयों को सला दी जाती है कि वह व्यापार अपने रिस्क प पिसंद आए वो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइब करें